हेलो नमस्कार साथियों, मैं हरबीर सिंह आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल स्टडी 24 Official में दिल से स्वागत करता हूं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहां पर आपको सारी चीज़ें जेन्युइन मिलेंगी। और अगर आप टीचिंग लाइन से हैं तो ये चैनल आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो आज मॉर्निंग न्यूज़ में मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट बातें बताने वाला हूं, कुछ इंपॉर्टेंट खबरें बताने वाला हूं। तो साथियों, सबसे पहले एक अपडेट आपको देना चाहता हूं कि न्यू रिक्रूटमेंट के लिए जल्द ही कोई स्टेप लिया जाएगा। जैसा कि आपको पता है कि दिल्ली के अंदर अभी भी काफ़ी वैकेंसीज हैं और अगर प्रयास करेंगे तो वैकेंसी ज़रूर आ जाएंगी। जैसा कि कल आपने देखा होगा, हमारे एक बड़े भाई यूट्यूबर, उन्होंने वीडियो बनाई थी कटु सत्य, और उन्हों उसमें उन्होंने कड़वी बात ऐसे कुछ मुद्दा रखा था। तो बिल्कुल बहुत जेन्युइन वीडियो थी वो, मैं बता नहीं सकता शब्दों में। और ऐसी बोलने के लिए मैं आपको बताता हूं, ये चीज़ बोलने के लिए एक बहुत बड़ी हिम्मत चाहिए आदमी के अंदर। लेकिन उन्होंने जो बात बोली, काफ़ी ज़्यादा लोग उनसे एग्री हुए, लेकिन काफ़ी ऐसे लोग थे जो उनसे एग्री नहीं हुए। और जैसा कि आप यूजुअली देखते हैं ये चीज़ें, क्योंकि हर कोई किसी अच्छी बात से भी एग्री नहीं होता। तो उसी बात पर मैं बात करने वाला हूं कि साथियों, होता क्या है, अभी आप देख रहे हैं कि दिल्ली के अंदर जो गेस्ट टीचर्स हैं, अब जो निकल के आई है बात कि जो टीचर्स पढ़ा रहे हैं उनमें से 77% टीचर्स फेल हैं। तो शिक्षा का स्तर हम कैसे सुधार सकते हैं? इसी तरह मैंने बात करी थी हरियाणा की। हरियाणा में जो गेस्ट टीचर्स हैं उनको अभी परमानेंट किया गया है, पक्के किया गया उनको। तो उसमें क्या चीज़ है, वो टीचर्स, आपको बताऊं, वो टीचर्स HTET क्वालिफाई नहीं कर पाए हैं ज़्यादातर। मैं सभी का नहीं कह रहा, लेकिन ज़्यादातर टीचर्स HTET पास नहीं कर पाए। अब क्वेश्चन ये है कि अगर वो टीचर्स CTET या HTET क्वालिफाई नहीं कर पाए तो हम एक अच्छी शिक्षा की उम्मीद कैसे रख सकते हैं? मैं उन टीचर से पूछना चाहता हूं या किसी भी एक ऐसे पेरेंट से पूछना चाहता हूं कि क्या आप अपने बच्चों को उस उन स्कूलों में भेजेंगे? आप दिल पर हाथ रख के बोलें एक बार कि क्या आप ऐसे स्कूलों में अपने बच्चों को भेजेंगे? मुझे जवाब जरूर दें। मैं ये नहीं कि कोई पॉलिटिक्स पार्टी से, ऐसा कुछ नहीं है। आप बस ये जवाब दे दीजिए कि जहां पर जिन टीचर्स का HTET CTET क्वालिफाई नहीं है, चांसेस मिलने के बाद भी वो परमानेंट नहीं हो पाए, 77% वो क्वालिफाई नहीं कर पाए, मतलब 77% टीचर्स ऐसे हैं जो क्वालिफाई नहीं कर पाए, तो क्या आप अपने बच्चों को ऐसे स्कूल में भेजेंगे? साथियों, शिक्षा का स्तर गिरने के सिर्फ जिम्मेदार ये नहीं कि स्कूल में टीचर्स हैं, जिम्मेदार गवर्नमेंट भी है, क्योंकि गवर्नमेंट का क्या होता है, वोट चाहिए, और वोट के चक्कर में वो पब्लिक का नुकसान कर रहे हैं। वो ये सोच तो रहे हैं कि हम परमानेंट कर देंगे इनको तो बेनिफिट होगा, वोट मिलेंगे, लेकिन उससे भी ज्यादा नाखुश वो पेरेंट्स हैं जो जिनको मतलब जिनके बच्चों को शिक्षा नहीं मिल, मिल पा रही अच्छे से। अगर शिक्षा अच्छी नहीं मिलेगी तो कौन भेजेगा? तो साथियों, इस विषय पर गवर्नमेंट को जरूर विचार करना चाहिए और न्यू रिक्रूटमेंट के लिए जरूर, मैं ये नहीं कह रहा हूं उन साथियों के लिए, उन्होंने इतनी मेहनत करी है, काफी टाइम से वो लगे हुए हैं, लेकिन आप सुनिए, लेकिन उनको थोड़ा बहुत कुछ बेनिफिट दे दिया जाए। अगर रिक्रूटमेंट आती है उनको कुछ बेनिफिट दिया जाए और न्यू रिक्रूटमेंट में उनको थोड़ा बेनिफिट मिल जाएगा तो उनके लिए भी अच्छा, और शिक्षा का जो स्तर है तो उसमें भी बहुत अच्छा रहेगा। तो बात यही होती है, जो सत्य बोलते हैं, सत्य बोलने वालों के अगेंस्ट भी काफी लोग होते हैं। और ये ध्यान रखें आप, अगर कोई, मुझे पता है, मैं उनकी हर वीडियो देखता हूं, मुझे पता है कि वो बंदा, वो सर कितनी अच्छी बातें बताते हैं। तो I hope आपको सारी चीजें समझ आई होंगी। Good bye, take care, thank you, और अपने विचार जरूर बताएं। Good bye.